नमस्कार आप देख रहे हैं ये ये यूस्टाडी एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ रश्मी पाण। आएगे नसे जाती हैं इस वक्त की बड़ी ख़बता। जासी सिले की मोट तैसिल शेत्र के लोग खात की किलत से बेहत परिशान थे। जिसकी सूशना गरोठा विधायक को लगते ही विधायक ने खात की किलत से परिशान किसानों की समस्या को गंभीरता से ले। और खाद की किल्लत से जूंज रहे किसानों की समस्या के निदान के लिए उच्छा दिकारियों से बातशीत की साथी महट 24 घंटे में खाद की किल्लत गरोठा विधान सभा में खत्म हो गए और प्राविट से लेकर सरकारी समीतियों पर प्रियाप्तु मात्रा में खाद उपलब दे हैं दरसल पूरा मामला गरोठा विधान सभा शेत्र का है जहां किसान खाद की किल्लत से बेहत परिशान थी वहीं गरोठा विधायक किसानों के मसीहा भी माने जाते हैं और पूर्व से ही किसानों की नेता भी कहे जाते हैं जैसे ही गरोठा विधायक जवाहला राजपूत को खाद की किल्लत की समस्या किसानों ने बताए और लोगों से उन तक पहुची तो गरोठा विदायक ने मामले को गंभीरता से लिया और किसानों के समस्याओं के निस्तारण के लिए उचदिकारियों से लेकर लगनव प्रमुक सचिव को उक्त मामले से अबगत कराये और समस्या के निस्तारण के लिए चर्चा की जिसको प्रमुख सचिवने गंबीरता से लेते हो महज 24 घंटे में ही खात की किलत से जूझ रहे किसानों की समस्याओं का निस्तारण गरोठा विदाय के अथक प्रयास्ते महज 24 घंटे में किसानों की समस्या खत्म हो और पूरे विधान सभा में प्रयाप्त मात्रा में खाथ का भंडाल वा। साथी किस्तानों को सुनब तरीके से खाथ उपलब्द हो रही है। वहीं प्रावेट दुकानों से लेकर सरकारी समीकियों पर भी खाथ की भरमात है। जलादकारी से परसों महट करी है। और जो खाथ की डियेपी की खास्तोर से समय जो समस्या थी। तो उसमें उन्होंने ततकाल आदेश दिये। और हमें लगता है आज मोट में बाजार में भी जो खाथ विकरेता वहीं बाट रहे हैं। और सुसाइटी के हैं वहीं बाट रहे हैं। और हमें लगता खाथ की ऐसी कोई समस्या नहीं। किवल जो ट्रांसपोर्ट में आने जाने में समय लग रहा है। अनता खाथ परयावत मात्रा में हैं। लेकर चुगी सब किसान एक साथ लेने आ गए। इसलिए थोड़ी समस्या आई। लेकर फिर भी किसानों से हम कह रहे हैं कि लगातार आपको खाथ मिलेगी। कहीं किसी तरह कोई समस्या नहीं है। ऐसे ही हर जगे अपन जाकर सुन देख रहे हैं। आज हमें लगता बाजार में भी देखा यहां सुसाइटी पर भी देखा तमाम किसान सभी किसान अपना खाद लेकर जा रहे है। सभी शेत्रवासी और जनपद्वासियों को ग्राम भिलाईकला के प्रधान प्रतिनिधी वप्रधान संग मीडिया प्रभारी महमत अश्रफ की ओर से धंतीरस एवंदिपावली की हार्दिक शुप कामना है। सभी शेत्रवासी और जनपद्वासियों को धंतीरस एवंदिपावली के पावन परवपर ग्राम सभा सवितापूर के प्रधान संगध्याक्ष विरेंद्र तिवारी की ओर से हार्दिक शुप कामना है। मनसूरी किसान मशीनरी स्टोर हमारा पता है शापू रोड मोट जिला जासी उत्तर प्रदेश। हम से संपर्ट करें हमारी मोबाल नंबर 9838306711 8808384708 दसमेश ग्रूप अफ कंपनी मलेर कोटला पंजाब दसमेश ग्रूप किसानों का सच्चा साथी। हमारी यहां हार्विस्टर, भूसा मशीन, रोटा वेटर एवं अन्य क्रिशी यंत्रो पर शासन की गाइडलाइन के अनुसार सबसीडी एवं अन्य सभी सामान उचित रेट पर उपलब दे हैं। भूसा मशीन एवं रोटा वेटर की रिपेर ने पंजाब की कुशल कारिगरों द्वारा कराई जाती हैं। एवं हार्विस्टर में SMS भी लगाई जाती हैं। सभी क्रिशी यंत्रो पर फाइनेंस एवं होम डिलीवरी की सविधा उपलब दे हैं। सीता राम ट्रेडर्स हमारा पता है SBI ATM के पास में रोड मोर्ट हमारे यहां नेरोलेक पेंट, एशियन पेंट, पुट्टी, ब्रश, लकडी की पॉलिश का समान आदी सभी प्रकार का समान उचित रेट पर मिलता है। नकालो से साफधान, सौ प्रतिशन ओरिजनल्टी की गारंटी, संपर्क करें दिये गए हमारे मुबाइल नंबर्स पर 947-393-2363 या फिर 875-691-9443 प्रॉप्राइटर धुव गुपता, राकेश गुपता पनारी वाले। 1-1-2, 1-1-2, 1-1-2, 1-1-2, डायल 1-1-2 तैयार हैं, तैयार हैं, रक्षा को तेरी तैयार हैं, तैयार हैं, मर मिटने को तैयार हैं घर छोड़ कर मूँ मोड़ कर अपने अर्मा को तोड़ कर रक्षा तेरी करने को हम 24 गंटे तैयार हैं तैयार है तैयार है रक्षा को तेरी तैयार है तैयार है तैयार है मर मिटने को तैयार है घर जोड़कर मूँ मोड़कर अपने अर्मा को तोड़कर रक्षा तेरी करने को हम चौबिस घंटे तैयार है 1-1-2 मुश्किल हालात हो 1-1-2 जब कोई नसात हो 1-1-2 चाहे दिन या रात हो 1-1-2 ड्यूती हिशान है 1-1-2 वर्दी घुमान है 1-1-2 डर का निधान है 1-1-2 चाहे कोई मुश्किल आए चाहे कोई भाशा आए 1-1-2 डायल कर देने जब खतरे की या हट आए घर पर जब कोई अकेले हो और मुश्किल उनको घेरे हो इमजंसी डायल कर देने चाहे रात हो या सफेरा हो 1-1-2 मुश्किल हालात हो चाहे कोई नसात हो चाहे दिन या रात हो 1-1-2 1-1-2 मुश्किल हालात हो चाहे कोई नसात हो तर्मक तू मुश्किल में दायल 1-1-2 पाग, एम्बुलेंस, दैवी या बदा या किसी भी प्रकार के आपाग काली निस्थती में अपने फोन से 112 डायल कर हमें घटना की जनकारी ने ताकि जल से जल आपको वा आपके परिवार को सुरक्षित किया जा सके